नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है SJVN limited. इस स्टॉक 118 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 6.84% का डाउन मूव दिया है। मार्केट कैप हो गया 46,397 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 81.80% है। बुक वैल्यू 35.80 है। डिविडेंड यील्ड 1.53% है एंड फेस वैल्यू 10 है। अभी के लिए स्टॉक 50 एंड 200 दोनों डीएमए से नीचे ट्रेड कर रहा है। पी रेशो मीडियन से काफ़ी ऊपर है, थोड़ा सा कॉन्शियस होकर चलें। वन मंथ पे छोटू सी नीचे है। तो अभी के लिए ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन थोड़ा सा नीचे डगमगाया था, अभी 97.79 पे है, थोड़ा सा रिकवर हुआ है and quarter on quarter recover हुआ है एंड सेल्स भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर अच्छी आई थी। तो अभी ये जून के रिजल्ट हैं, जून के रिजल्ट काफ़ी अच्छे आते हैं, सितंबर के उससे कम अच्छे, फिर दिसंबर के उससे कम अच्छे, फिर मार्च के उससे कम अच्छे, फिर ये ऊपर को लेता कर्व बनाता है। तो ये चीज़ ध्यान में रखें कि बहुत अच्छे रिजल्ट शायद ना आए। सेल्स की बात है, नेट प्रॉफिट में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे ऑफकोर्स होता है, बट यस यहाँ पे देखा गया है, यहाँ पे आया था ये जून का रिजल्ट, बट सितंबर का यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अच्छा आया था। हालांकि सेल्स भी बहुत अच्छी आई थी। सितंबर का एक बार देख लेते हैं यहाँ पे, सॉरी हमने कुछ गलत देखा है क्या यहाँ पे, तो ये सितंबर 2020, तो ओके सितंबर 2022 एंड ये है ओके हम सितंबर 23 का देख रहे हैं, तो तो बेसिकली सितंबर 2022 का देखते हैं एक बार। तो ये यहाँ पे जून से सितंबर का अच्छा आया है, तो ठीक है, थोड़ा सा इसमें इस तरीके का ही चलता है। तो जून से सितंबर का, यहाँ पे भी जून से सितंबर का अच्छा है, यहाँ पे जून का अच्छा आया था, सितंबर का नहीं आया था, एक ही पॉइंट था। तो बेसिकली जून सितंबर का अच्छा आता है, तो उम्मीद कर सकते हैं कि रिजल्ट अच्छा आएगा। तो स्टेटमेंट ही सारी चेंज हो गई। अभी के लिए आ गए हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए, सबसे पहले तो हम देखेंगे कि आज ये सपोर्ट टू से रिवर्सल लेके आया है। यहाँ पे भी देख सकते हैं सपोर्ट टू जो था, ये पॉइंट जो है काफ़ी बार यहाँ पे सपोर्ट बनता हुआ दिखाई दिया है, मेजर वाला, उससे ऊपर भी सपोर्ट बनते हुए दिखाई दिए हैं, जो कि है 119.59 के आसपास का, तो उसको तो ये ब्रीच कर गया। अभी सपोर्ट टू से ये वापसी लेके आया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फोर्थ जून को जब इलेक्शन का टाइम था तो भी यही इसके आसपास से ही इसने वापसी ली थी। उसके बाद हमें सबको स्टोरी पता है क्या हुआ था। तो अभी के लिए आर एस आई देखें तो 30.88 पे है। आर एस आई बिल्कुल उस पॉइंट पे है जहाँ पे ये कुछ दिन पहले थी, जो कि थी नाइन्थ ऑफ सितंबर को। एंड उसके बाद हमें मूव देखने को मिला था लगभग कितने परसेंट का, लगभग छः परसेंट के आसपास का हमें यहाँ पे मूव देखने को मिला था। तो अभी के लिए आर एस आई उस पॉइंट पे है बेसिकली जहाँ से इसको रिवर्सल मिलता है। वीकली आर एस आई एक बार चेक करते हैं। वीकली आर एस आई हालांकि अभी एक ही दिन हुआ है, पूरे तरीके से फॉर्म नहीं हुई है, बट 41.05 पे है। उम्मीद है यहाँ से रिवर्सल मिलने की, बहुत अच्छी तरीके से करेक्ट हो चुकी है। एंड कैंडल स्टिक पैटर्न भी देखें तो यहाँ पे थोड़ा सा सेलर्स के हाथ में ज़्यादा है स्टॉक, सेलर्स का दबाव बहुत स्ट्रॉन्ग है। हालांकि ये अभी फुली फॉर्म नहीं है, कैंडल एक ही दिन हुआ है, बट let's see क्या बनता है। अभी के लिए बीएसई पे चलते हैं। बीएसई पे देखिए, सबसे पहले तो इसका प्राइस बैंड जो है वो 20% का है, न्यूज़ एज सच कोई नहीं है एंड डिलीवरी परसेंटेज 37.70% गया है। तो थर्टी एट परसेंट के आसपास का डिलीवरी परसेंटेज गया है। बहुत अच्छा तो नहीं बोलूँगी, बट येस बुरा नहीं है। जो ब्लड बाथ मार्केट में चल रही है उसके हिसाब से देखें तो बुरा नहीं है। तो बेसिकली ये स्टॉक यहाँ से जो अपना ये आ, बना हुआ है डाउन इसका ट्रेंड का चैनल, उससे बाहर निकलने की कोशिश कर चुका था, सस्टेन भी कर चुका था अपने पिवट के आसपास। बट जो ये न्यूज़ आई थी एफ एन ओ की एंड वीकली एक्सपायरी की एंड साथ में वो आगे की ब्लैक रॉक ने अपनी बैंक्रप्सी फाइल कर दी है, तो उन सारी न्यूज़ को मिला के थोड़ा सा फेयर सेलिंग भी हो जाती है। एंड आज तो मार्केट में प्योर ब्लड बाथ देखने को मिला है। स्टार्टिंग में मार्केट थोड़ी ठीक थी, बट उसके बाद बहुत स्ट्रॉन्ग ब्लड बाथ देखने को मिला। काफ़ी मुझे लगता है 90% स्टॉक्स जो हैं वो नीचे हैं एंड बहुत मेजर स्टॉक जैसे ट्रेंट हो गए या कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं, कुछ तो जिनके फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग नहीं है वो आपको पता ही है कि बार अपर सर्किट में लॉक हो जाते हैं, लॉक ही रहते हैं, तो वो वाले स्टॉक्स हैं या ट्रेंट एंड ऑल हैं जो कि हाँ एक एक परसेंट दे के गए हैं, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स। अदरवाइज स्टॉक्स में डाउन मूव आज मेजरली देखने को मिला है। तो अभी के लिए रिवर्सल के चांसेस तो मुझे लगता है पूरे पूरे हैं, बट स्टिल मार्केट किस तरीके से मार्केट कब रिवर्सल देती है, कब रिकवरी देती है या फिर से करेक्शन जोन में ही रहते हैं, तो मैं ये ज़रूर बोलूँगी अपने स्टॉप लॉस ज़रूर साथ में लेके चलें। एंड अभी के लिए कोई टारगेट नहीं लेके चल रहे क्योंकि अभी कोई पता नहीं है, अभी मार्केट ने कंफर्मेशन नहीं दी है रिवर्सल की, तो तब तक मैं टारगेट नहीं लेके चलूँगी। मंथ इस क्वार्टर के एंड के टारगेट लेके चलूँगी, थर्टी फर्स्ट दिसंबर के आसपास के टारगेट लेके चलूँगी। एंड मुझे लगता है बहुत ज़्यादा नहीं तो इसके आसपास ज़रूर घूम रहा होगा, 150 के आसपास मुझे लगता है कि घूम रहा हो सकता है, 150, 152 के आसपास हो सकता है घूम रहा हो। तो उसके लिए 26 से 25 से लेके 30% के मूव के आसपास की हम उम्मीद लेके चले हैं, तो ये ज़रूर है। बट बिल्कुल शॉर्ट रन के हम कोई टारगेट नहीं लेके चलेंगे अभी, तो इसके लिए तो मुझे लगता है फिर भी एंट्री बनाई जा सकती है। बट फिर भी अभी मैं बोलूँगी कंफर्मेशन कैंडल का वेट ज़रूर कर लें, शॉर्ट टर्म के लिए भी एंड लॉन्ग टर्म के लिए भी। रेस्ट ये सिर्फ मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।